वेलकम स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये जो टॉपिक है आपके लिए गेट एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस टॉपिक के बेसिस पे आपसे पिछले 32 सालों में 17 मार्क्स के क्वेश्चन गेट एग्जाम में पूछे गए हैं। तो टॉपिक्स बहुत सिंपल से हैं मगर बच्चे कंफ्यूज करते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले सारे के सारे जो क्लासिफिकेशन होते हैं systems के, अभी हम सिस्टम का क्लासिफिकेशन करने वाले हैं, तो उनको हम क्लासीफाई कर लेंगे और उसके बाद हर एक के बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चन कर लेंगे। फॉर एग्जांपल हर एक टॉपिक पे कम से कम 15 से 20 सवाल हम करेंगे ताकि हर टाइप के क्वेश्चन हमारे कवर हो जाएं और लास्ट में जब ये छह टाइप के क्लासिफिकेशन कंप्लीट हो जाएंगे तो जितने भी 17 क्वेश्चन हमसे एग्जाम में पूछे गए हैं सारे के सारे डिस्कस कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा यह टॉपिक कंप्लीट होगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम से। तो अभी तक जो हमने पढ़ा था वो था सिग्नल। सिग्नल को हम क्लासिफाई कर रहे थे, किसी सिग्नल को हम पता कर रहे थे कि वो सिग्नल आपका कॉजल है या नॉन कॉजल है, एनर्जी है या पावर है, इवन या है, ऑड या है, या यानी कि सिग्नल की हम कैरेक्टरिस्टिक्स मालूम कर रहे थे। अब जो हम करने वाले हैं वो सिस्टम की मालूम करने वाले हैं। तो सिग्नल और सिस्टम, सिस्टम में अंतर क्या होता है, अगर मैं समझाने की कोशिश करूं तो सिग्नल जो हो गया वो सिस्टम का इनपुट और आउटपुट होगा। यानी अगर मेरा कोई एक सिस्टम है तो उस पर हम कुछ इनपुट देंगे और कुछ आउटपुट मिलेगा। तो ये जो इनपुट और आउटपुट होता है ये हमारा सिग्नल होगा, और जो चीज़ उस सिग्नल को मॉडिफाई करेगा, उस इनपुट सिग्नल को मॉडिफाई करके आउटपुट लाएगा, वो हमारा सिस्टम होता है। तो अगर मैं क्लासिफिकेशन ऑफ systems की बात करूं तो systems को बेसिकली हम छह कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। सबसे पहला स्टैटिक एंड Dynamic System, इसी को memory and memoryless system भी कहते हैं। दूसरा causal and non causal system, यहाँ पे एक एंटी कॉजल सिस्टम का भी कॉन्सेप्ट आता है, वो सारे हम डिस्कस करेंगे। तीसरा time variant and time invariant system, time के हिसाब से आपका सिस्टम वेरी कर रहा है या नहीं यह बताता है। चौथा linear and non linear system, आपका सिस्टम लीनियरिटी की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं, इस बेसिस पे यह क्लासिफिकेशन होता है। पांचवा invertible and non invertible system, और आखिरी स्टेबल एंड अनस्टेबल सिस्टम, जो basically bounded input bounded output BIBO system पे हम डिफाइन करते हैं। तो ये छह टाइप का जो क्लासिफिकेशन है इसको हम पढ़ने वाले हैं आने वाले कुछ लेक्चर्स में, और इन डिटेल बहुत सारे क्वेश्चंस इनके ऊपर हम सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम स्टैटिक एंड Dynamic System से। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, System और सिग्नल में क्या अंतर होता है? तो सिस्टम आपका एक ब्लैक बॉक्स है जिसके इनपुट पे हम एक सिग्नल देते हैं। तो ये x of t जो है ये हमारा इनपुट सिग्नल हो गया और ये y of t जो मैं बोल रहा हूँ ये हमारा आउटपुट सिग्नल हो गया। तो अब हम सिस्टम का क्लासिफिकेशन सीख रहे हैं कि सिस्टम किस किस टाइप के हो सकते हैं। तो पहला क्लासिफिकेशन हम करने वाले हैं स्टैटिक एंड Dynamic Systems. तो ये जो स्टैटिक एंड Dynamic Systems होता है, इनको समझने के लिए और इनके क्वेश्चन समझने के लिए आपको एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए। कौन सा कॉन्सेप्ट? आपको पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर इनके बीच में डिस्टिंग्विश करना आना चाहिए। काफी सिंपल सा चीज है, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर इनके बीच में डिस्टिंग्विश करना आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं अभी बोलूं कि अभी हमारा time t is equal to zero पे है, ज़ीरो सेकंड पे बात कर रहे हैं, तो इसकी फ्यूचर वैल्यू क्या होगी? T equal to one, और इसकी पास्ट वैल्यू क्या होगी? T equal to minus one. या मान लो अगर मैंने बोला अभी मेरा current time t is equal to minus three second है, तो इसकी फ्यूचर वैल्यू क्या होगी? T equal to minus two, minus one या ज़ीरो, इसकी फ्यूचर वैल्यू हो जाएगी। और इसकी पास्ट वैल्यू क्या हो जाएगी? T equal to minus four, minus five, ये सब इसकी पास्ट वैल्यू हो जाएँगी। तो आपको यह बताना है अगर कि फ्यूचर वैल्यू क्या है, पास्ट वैल्यू क्या है, तो प्रेजेंट वैल्यू को रेफरेंस मानते हुए आप बता सकते हो कि अगर वो प्रेजेंट वैल्यू से बड़ी है तो फ्यूचर है, प्रेजेंट वैल्यू से छोटी वैल्यू है तो पास्ट वैल्यू है। तो बस इस कॉन्सेप्ट को हम यूज करेंगे और कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले समझने के लिए मान लेता हूं मेरे को एक इनपुट सिग्नल दिया गया है minus three, two, five and eight. यहाँ पे मैंने एरो दिखाया है फाइव पे, यानी ये आपका है t is equal to zero second पे, minus three, two, five and eight. अब मैं इस ये इनपुट सिग्नल को मैं एक सिस्टम से पास करना चाहता हूँ। अब इस इनपुट सिग्नल को मैं एक सिस्टम से पास करना चाहता हूँ। वो सिस्टम क्या कर रहा है, आपका t को t plus one में कन्वर्ट कर दे रहा है। यानी कि क्या हुआ, यानी मैं इसे कह रहा हूं x of zero, zero second पे, ये हो रहा है हमारा x of वन, ये हमारा है x of minus one और ये हमारा है x of minus two. अब समझने की कोशिश कीजिएगा, जब हमारे इनपुट पे x of वन आ रहा है तो ये सिस्टम क्या कर रहा है, टाइम पे अफेक्ट कर रहा है और टाइम को एक से बढ़ा दे रहा है। यानी जो आउटपुट आएगा हमारा वो क्या हो जाएगा, y of one plus one two.
मतलब y of one जो होगा वो हमारा किसके बराबर हो जाएगा, x of one plus one, x of two के बराबर, क्योंकि एक ऐड कर दे रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं x of zero के करस्पॉन्डिंग आउटपुट की बात करूं तो x of zero के करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या होगा, y zero is equal to x of zero plus one, यानी एक्स वन के बराबर है। अगर मैं x minus one input दे रहा हूं तो हमारा जो आउटपुट y minus one आ रहा है वो क्या होगा, वो होगा y of minus one plus one, x of minus one plus one, that is वो एक्स ज़ीरो के बराबर होगा, एंड सो ऑन। तो आप क्या कह रहे हो, ये जो ज़ीरो की वैल्यू है वो आपकी फ्यूचर वैल्यू वन पे डिपेंड कर रही थी। सिमिलरली ये माइनस वन जो है वो फ्यूचर वैल्यू ज़ीरो पे डिपेंड कर रहा है। तो इस तरीके से हमें सबसे पहले ये डिफाइन करना है कि आपका जो सिस्टम है वो फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है या पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। कुछ एग्जाम्पल से इन्हें सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा आसानी से समझ में आएगा। चलिए तो एक काम करते हैं, सबसे पहले स्टैटिक और Dynamic Systems को डिफाइन कर लेते हैं, उनका डेफिनेशन देख लेते हैं, उसके बाद उनके एग्जाम्पल पे चलेंगे। Static System, Static System को किस तरीके से डिफाइन किया जाता है? डेफिनेशन है, output of a system depends only upon present value of input. जो आपका आउटपुट होगा वो सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड करना चाहिए, वो पास्ट वैल्यू पे या फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड नहीं करना चाहिए। यानी अगर मैं लिख रहा हूं y of t is equal to x of t, तो आउटपुट जो है वो सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। वहीं पे अगर मैं लिख देता y of t is equal to x of t plus x of t minus one, तो आउटपुट जो है वो प्रेजेंट वैल्यू और पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। अब कैसे पता करें कि कौन हमारी प्रेजेंट वैल्यू है और कौन हमारी पास्ट वैल्यू है? तो t की कुछ वैल्यू रख के चेक कर लो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ अगर मैं t की वैल्यू जीरो रखता हूँ तो क्या हो रहा है, y zero is equal to x zero, दोनों साइड जीरो जीरो आया यानी प्रेजेंट वैल्यू। अगर मान लो y zero t की जगह मैं फाइव रखता तो क्या होता, y five is equal to x of five, यहाँ भी फाइव यहाँ भी फाइव, यानी प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। अब इस एग्जाम्पल में मान लो मैं जीरो रख रहा हूं तो क्या हो रहा है, y zero is equal to x zero plus x of zero minus one minus one. तो आप देख सकते हो प्रेजेंट वैल्यू जिसे मैंने जीरो माना है वो आपका माइनस वन यानी एक पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। तो ऐसे सिस्टम को हम Static System नहीं कहेंगे। Static System हमारा कब होगा, जब जो आउटपुट है वो सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड करेगा।
अब अगर बात करूं तो इस सिस्टम में क्योंकि हमें राइट now current value की वैल्यू पे डिपेंड करता है, यानी कुछ भी स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे सिस्टम को हम मेमोरी लेस सिस्टम भी कहते हैं। यहाँ पे मेमोरी की आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं होती। These systems are also known as memory less system. आगे चलते हैं, Dynamic Systems क्या कहते हैं? जस्ट इसका उल्टा, यानी Dynamic Systems आप वैसे सिस्टम को कहोगे जो output of a system depends on past और future value at any time instant. किसी भी टाइम इंस्टेंट पे पास्ट या फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड करे तो उसे हम Dynamic Systems कहेंगे। ये एट एनी टाइम इंस्टेंट जो वर्ड है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों ये इंपॉर्टेंट है? इसका मतलब कि ऐसा भी हो सकता है कुछ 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 एग्जाम्पल्स में जो हम देखेंगे आने वाले एग्जाम्पल में कि जो आउटपुट है हमारा वो ज़ीरो के लिए तो आपको लगेगा कि सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर अगर जीरो की जगह मैं कुछ और वैल्यू रख दूं तो वो पास्ट या फ्यूचर पे डिपेंड करने लगेगा। तो आपको हर एक टाइम इंस्टेंट पे चेक करना है, अगर किसी भी एक टाइम इंस्टेंट पे जो आउटपुट है वो पास्ट और फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर जाए तो वो डायनेमिक होगा। एक एग्जांपल देख लेते हैं। मान लो मैं लिखता हूँ y t is equal to x times three t, ये लिख दिया मैंने। अब मैं चेक करना चाहता हूँ, मान लो मैं t इक्वल टू ज़ीरो रखता हूँ तो y zero equal to क्या हो गया, x of zero. जरा देखो तो ये तो प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर क्या टाइम की हर एक वैल्यू को ये सेटिस्फाई कर रहा? तो जरा चेक करो। मान लो मैं y one रखता हूं तो y one equal to क्या हो जाएगा, x times three into one, यानी जो वन पे आना चाहिए वो वैल्यू थ्री पे डिपेंड कर रहा, यानी ये तो फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है ना। यानी जो वन है वो एक ऐसा टाइम इंस्टेंट है जहां पे आपका आउटपुट जो हो गया वो फ्यूचर इंस्टेंट पे, फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। तो यहां से आप कहोगे यह एक Dynamic Systems है। सिमिलरली अगर मान लो यहां मैं y of minus one निकालता तो y of minus one क्या हो जाता, x of minus three के बराबर। तो मैं क्या कहता, ये जो माइनस वन है past instant minus three, minus one के कंपेयर में माइनस थ्री तो छोटा है ना, तो पास्ट टाइम इंस्टेंट पे डिपेंड कर रहा है, तो भी यह Dynamic Systems है, क्योंकि स्टैटिक में वो सिर्फ प्रेजेंट पे डिपेंड करने वाला है, डायनेमिक में वो प्रेजेंट प्लस पास्ट या सिर्फ पास्ट या सिर्फ फ्यूचर या प्रेजेंट प्लस फ्यूचर, यानी कि प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर के किसी भी कॉम्बिनेशन में वो डिपेंड कर रहा होगा।
अब क्योंकि ये पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है तो y of minus one निकालने के लिए मुझे x of minus three कहीं पे स्टोर रखना होगा। ऐसा तो नहीं है कि जो करंट वैल्यू जो अभी टाइम पे दिया वही आउटपुट आ गया, वो पुराना किसी टाइम इंस्टेंट का आउटपुट बता रहा है, पे डिपेंड कर रहा है। तो इसीलिए ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं सिस्टम विथ मेमोरी। तो स्टैटिक सिस्टम होता है हमारा मेमोरी लेस सिस्टम और Dynamic Systems होता है हमारा मेमोरी सिस्टम विथ मेमोरी। तो ये हो गए हमारी डेफिनेशन की बातें और कुछ छोटे से एग्जाम्पल हमने ले लिए। अब हम क्या करने वाले हैं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं ताकि जो भी डाउट्स आपको अभी तक आए होंगे वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। सॉल्व करने के लिए आपके पास 30 सेकेंड है। ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए आपके हिसाब से यह सिग्नल स्टैटिक है या डायनामिक है। 30 सेकेंड है आपके पास, ट्राई कीजिए। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। अब अगर मैं ये सिस्टम को देखूं तो गिवन है y of t is equal to x of two t. चलो अगर मैं जीरो रखता t की जगह तो y zero equal to x zero, यहां तो मुझे दिख रहा है कि ये प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर जैसे ही मैं वन लिख देता y one is equal to x of two, यानी ये जो है वो फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। वन के कंपेयर में टू तो फ्यूचर वैल्यू हो गई ना, तो इसीलिए यह जो सिस्टम होगा आपका Dynamic Systems होगा। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपके सामने गिवन है, आपको कैटेगराइज करना है कि यह सिस्टम स्टैटिक है या डायनामिक है, और आपके पास एक मिनट का समय है। ट्राई कीजिए सॉल्व करने का। कमेंट बॉक्स में अपना आंसर कमेंट करें, आपके हिसाब से यह सिस्टम स्टैटिक है या डायनामिक है।
चलिए मैं सॉल्व करता हूं। अब अगर इस सिग्नल को देखें तो गिवन है y of t is equal to e to the power minus t plus six x of t. Generally बच्चे माइनस टी प्लस सिक्स देख के बोल देंगे कि सर ये तो पक्के से Dynamic System है क्योंकि फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं जीरो रखूं तो ये हो जाएगा y zero is equal to e to the power minus of six t plus six, t की जगह जीरो रखा तो x of t, x of zero, x of zero, t की जगह हमने जीरो रखा है। तो आप बोलोगे सर ये तो आपका Dynamic System है क्योंकि राइट नाउ हम देख सकते हैं ये आपका पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर आप यहाँ गलत हो। क्यों गलत हो? क्योंकि हमें इंटरेस्ट है x of t में, हमें e to the power minus t by six में इंटरेस्ट नहीं है। ये तो आपका एक कांस्टेंट है ना। फॉर एग्जाम्पल पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको अगर दिया रहता y t is equal to two times x of t, तो क्या इस टू के बेसिस पे आप क्लासीफाई करते वो स्टैटिक है या डायनेमिक है? जी नहीं, आप इनपुट सिग्नल के बेसिस पे क्लासीफाई करते। अब ये जो कांस्टेंट है ये कांस्टेंट टाइम पे डिपेंड करे या ना करे उससे हमारे सिस्टम पे अफेक्ट नहीं पड़ता है कि सिस्टम स्टैटिक है या डायनेमिक है। सिस्टम तभी आप क्लासीफाई करोगे स्टैटिक है या डायनेमिक है based upon the nature of x of t. तो क्योंकि यहां मैं t इक्वल टू जीरो डाल रहा हूं तो आउटपुट भी आपका जो इनपुट भी जो है आपका वो जीरो पे ही डिपेंड है। सिमिलरली y की आप कुछ भी वैल्यू डाल दो, y three डाल दो, तो e to the power कुछ भी हो उससे तो मुझे मतलब ही नहीं है, यहाँ तो x of three ही होगा, यानी प्रेजेंट वैल्यू पे ही डिपेंड कर रहा है आउटपुट। तो यहाँ से आप क्या कंक्लूड करोगे, that the given system is a static system, यह Dynamic System नहीं है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है, नोट बना के लिख लीजिए, we are interested only in x of t, only input पे हम इंटरेस्टेड हैं, हमें कोएफिशिएंट से कोई भी मतलब नहीं है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपके सामने है, जल्दी से बताइए स्टैटिक सिस्टम है या Dynamic System। थर्टी सेकेंड का आपके पास टाइम है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आपके हिसाब से यह सिस्टम स्टैटिक है या डायनेमिक। चलो मैं सॉल्व करता हूं। यहां पे t प्लस वन है तो सिर्फ t प्लस वन देख के आपको नहीं बोल देना है कि ये डायनेमिक है, प्लस वन जा रहा है। जरा इनपुट भी तो, आउटपुट भी तो देखो, आउटपुट भी तो t प्लस वन है। यानी अगर मैं t की जगह जीरो डालता हूं तो y one is equal to x of one, वन का वन आया, प्रेजेंट वैल्यू पर डिपेंड कर रहा है। मान लो टी की जगह माइनस फाइव डाला तो minus five plus one, y minus four equal to x of minus four. यहाँ भी दोनों जगह प्रेजेंट ही वैल्यू है, यानी यह सिस्टम भी जो है वो स्टैटिक है, डायनेमिक नहीं। तो डायरेक्टली टी प्लस वन या टी प्लस टू देख के नहीं बोल देना है कि वो स्टैटिक है या डायनेमिक है, आप कुछ वैल्यूज रख के क्रॉस चेक कर लो, उसके बाद बताओ। चलो अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल के लिए भी आपके पास थर्टी सेकेंड है, जल्दी बताइए स्टैटिक सिस्टम है या Dynamic System है ये। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। चलो मैं सॉल्व करता हूँ। सिंपली क्या रखेंगे, मान लिया मैं टी की जगह टू रख देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, y zero equal to x of zero. अब मान लो टी की जगह मैं प्लस थ्री रखता तो three minus two y one equal to x of one. यानी मैं टी की कुछ भी वैल्यू रखूं, जो आउटपुट है वो इनपुट के प्रेजेंट वैल्यू पे ही डिपेंड कर रहा है, दोनों का टाइम का कोएफिशिएंट सेम ही आ रहा है, टाइम की वैल्यू सेम ही आ रही है। तो यहाँ से हम कहेंगे यह सिस्टम भी आपका स्टैटिक है because it is depending only upon the present value of the input. अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपके पास है, जल्दी ट्राई कीजिए, थर्टी सेकंड का टाइम है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करो स्टैटिक है या डायनेमिक है। चलो मैं सॉल्व करता हूं। अब मान लो यहां मैं t की वैल्यू जीरो देता तो ये क्या होता, y zero is equal to x of zero. यहां से तो देख के लगता है कि ये स्टैटिक है क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर रुको, अगर मैं t की वैल्यू टू दे देता तो y two is equal to x of minus two, यानी ये जो प्रेजेंट वैल्यू है ये आपकी पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। तो कोई भाई भी एक टाइम इंस्टेंट, मैंने Dynamic System के डेफिनेशन में लिखा था ना, कोई भी एक टाइम इंस्टेंट पे अगर आपका वो पास्ट या फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड करता है तो वो डायनेमिक हो जाता है, क्योंकि हम देख सकते हैं time t equal to two पे ये पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, तो हम डायरेक्टली कहेंगे this is a Dynamic System. अब यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्वेशन की बात करो तो एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन आप यहाँ से लिख सकते हो, ये कौन सा रिवर्सल हो रहा है, टाइम रिवर्सल हो रहा है।
जब भी टाइम रिवर्सल होगा आपका सिस्टम Dynamic System ही होगा। Always in case of time reversal you will get a dynamic system. इस बात को ध्यान रख लीजिए, काफी आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। अब देखो क्या बात होता है कि आप याद करते हो, अब जैसे याद कर लोगे स्टैटिक और डायनेमिक के लिए एक अलग से पॉइंट बना लोगे कि टाइम रिवर्सल में वो आपका, अ, डायनेमिक हो गया, टाइम शिफ्टिंग में ये हो गया, एम्पलीट्यूड रिवर्सल में एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग में ये हो गया, अलग-अलग पॉइंट्स बना लोगे। अब पॉइंट्स बना के उसको रटने लगोगे। रटने से ज़्यादा अच्छा है कॉन्सेप्ट डेवलप करो। क्या यहाँ पे आपको कुछ याद करने की ज़रूरत थी? ये तो मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि अगर मान लो आईईएस में एसर्शन और रीजन का आता है, तो अगर मान लो क्वेश्चन पूछा गया time reversal of a system results in a static system, true और फॉल्स। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है time reversal of a system results in a static system, true और फॉल्स, तो आपका आंसर क्या होता? आपका आंसर होता false, because time reversal always results in a dynamic system. तो आप वहीं पे एक एग्जाम्पल से भी क्रॉस चेक करके उसको निकाल सकते थे, मगर अगर इसको याद करने चलोगे तो बहुत चीज़ें याद करनी पड़ेंगी। तो जितना कम से कम चीज़ें हों उनको याद करो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है उनको समझने की कोशिश करो। चलो अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपको इंटीग्रेशन पे दिया गया है, y t is equal to minus infinity to t x tau d tau. एक मिनट का समय है आपके पास, ट्राई कीजिए सॉल्व करने का और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि यह सिस्टम आपका स्टैटिक है या डायनामिक है। एक मिनट का समय है आपके पास, ट्राई कीजिए। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। अब देखो ये क्या है, इंटीग्रेशन। और लास्ट लेक्चर में हमने देखा था इंटीग्रेशन क्या बताता है, एरिया अंडर द कर्व। यानी मान लो कि मेरा कोई भी आपका कर्व कुछ इस टाइप का है और मैं आपकी वैल्यू निकालना चाहता हूं t इक्वल टू थ्री पे, t की वैल्यू मैं थ्री पे निकालना चाहता हूं, यानी मैं वाई थ्री चेक करना चाहता हूं किसके बराबर होगा। तो वाई थ्री क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी से लेके t इक्वल टू थ्री तक जितनी वैल्यू हैं जो इसके अंदर आ रहा है इस कर्व के अंदर, उन सब का समेशन। यानी पक्की बात है, क्या ये सिर्फ t इक्वल टू थ्री पे डिपेंड कर रहा?
जी नहीं, ये इनपुट के सारे पास्ट वैल्यू पे भी डिपेंड कर रहा है और उसका एरिया निकाल रहा है। तो आप क्या कहोगे, इंटीग्रेशन ऑपरेशन जो हम यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं ये आपका एक Dynamic System होगा, स्टैटिक हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये पास्ट वैल्यू पे भी डिपेंड कर रहा है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल के लिए भी आपके पास एक मिनट का समय है। आपको फंक्शन गिवन है y t is equal to x of sine t, यानी x का जो एंगल है वो है साइन टी। जरा ट्राई करके बताओ आपके हिसाब से यह सिग्नल स्टैटिक होगा या dynamic. Y of t is equal to x of sine t. Comment box में कमेंट करें अपने जवाब को। चलिए मैं सॉल्व करता हूं, जरा रख के देख लेते हैं वैल्यू। मान लो जीरो रखता हूं तो y zero क्या हो जाएगा, x of sine zero, sine zero की वैल्यू जीरो होती है, यानी यहाँ तो लग रहा है कि ये आपका स्टैटिक है क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड करता है। मान लो, मान लो बस कि t की वैल्यू मैं पाई बाई टू रखता हूं, तो y of pi by two क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x of sine of pi by two. Sine pi by two one होता है और पाई बाई टू की वैल्यू क्या होगी, one point three point one four divided by two, that is one point five seven. तो बताओ 1.57 आपका x of 1 पे डिपेंड कर रहा है, क्या ये प्रेजेंट वैल्यू है? जी नहीं, यह तो पास्ट वैल्यू है। यानी हम देख सकते हैं एक टाइम इंस्टेंट पे यह पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, तो आप कहोगे यह भी एक Dynamic System है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल के लिए आपके पास 30 सेकंड का टाइम है, जल्दी से सॉल्व करके कमेंट करो कि आपके हिसाब से यह सिग्नल स्टैटिक है या डायनामिक है।
चलो मैं सॉल्व करता हूं। मान लो t equal to zero रखते हैं तो दिख रहा है y of zero is equal to x of zero plus five, x of five plus six. Six से तो हमें मतलब ही नहीं है, वो तो आपका इनपुट के बाहर लाई कर रहा है, हमें सिर्फ x के अंदर जो टाइम है उससे मतलब है। तो यहाँ पे हमने ज़ीरो लिया, यहाँ पे फाइव यानी फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, तो पास्ट पे करे या फ्यूचर पे करे उसे तो हमें डायनामिक कहना है। This will become your a dynamic system. Next question आपके सामने है और इसके लिए आपके पास एक मिनट का समय है। आपको बताना है कि यह सिग्नल जो है वो स्टैटिक सिस्टम सिग्नल है या Dynamic System है। Y t is equal to x of t sine two t. एक मिनट का समय है आपके पास। चलो मैं सॉल्व करता हूं। मान लो यहां मैं t equal to zero रखता हूं तो क्या हो जाएगा, y zero is equal to x zero sine zero. अब एक बात बताना, क्या मुझे इस साइन टू टी से सही में कुछ अफेक्ट पड़ रहा है? यहाँ साइन ज़ीरो रख दूं या साइन का कुछ भी रख दूं, ये तो आपका एज अ कोएफिशिएंट काम कर रहा है ना, तो यहाँ तो साइन टू टी से मुझे इंटरेस्ट ही नहीं है। तो y zero equal to x zero, अगर t की जगह वन रखोगे तो y one equal to x one, यानी हर वक्त कुछ भी कर लो यह आपका स्टैटिक सिस्टम होगा, क्योंकि आउटपुट जो है वो इनपुट के तो करंट वैल्यू पे ही डिपेंड करेगा, हमें कोएफिशिएंट से कोई मतलब नहीं है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, यहाँ बच्चे सबसे ज़्यादा गलती करते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। इसके लिए आपके पास थर्टी सेकंड का टाइम है, जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करो स्टैटिक है या डायनामिक है। चलो यहाँ पे अगर मैं t equal to zero रखूं तो ये हो जाएगा y of zero is equal to e to the power minus two into x of zero.
अब x of zero की जो वैल्यू आएगी उसको मैं माइनस टू से मल्टीप्लाई करके एक्सपोनेंशियल उसका निकाल दूंगा। अब इस ऑपरेशन से क्या मेरे को स्टैटिक या डायनेमिक से कोई इंटरेस्ट है? जी नहीं, वो तो सिग्नल आने के बाद आप कुछ कर रहे हो, उससे तो मुझे कोई मतलब नहीं है। मुझे बस ये मतलब है कि जो आउटपुट टाइम इंस्टेंट है क्या वो इनपुट टाइम इंस्टेंट के बराबर है, तो वो प्रेजेंट वैल्यू है, अदरवाइज नहीं। अब आप t की वैल्यू फाइव डालो, टेन डालो या कुछ भी डालो, x of t में वही वैल्यू आएगी, यानी यह सिस्टम जो है वो भी आपका स्टैटिक सिस्टम ही होगा। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है y t is equal to real part of x of t। तो कोई एक x of t आपका कॉम्प्लेक्स सिग्नल है मान लो, और आपको उसका रियल पार्ट निकाल के बताना है कि उस केस में y t आपका स्टैटिक होगा या डायनामिक होगा। आपके पास एक मिनट का समय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अपने जवाब को। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। अब इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले real part of x of t तो मुझे निकालना पड़ेगा ना। तो मान लेते हैं राइट now कि x of t जो है वो a plus B iota के बराबर है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर मान लिया मैंने। अब कॉम्प्लेक्स नंबर मान लिया तो कॉम्प्लेक्स नंबर में एक ऑपरेशन होता है कॉन्जुगेट। तो x conjugate t किसके बराबर होगा? कॉन्जुगेट करने का मतलब सिंपल सा होता है, जो आयोटा होता है उसको माइनस आयोटा से इमेजिनरी पार्ट में पुट कर देना है। तो x conjugate of t हो जाएगा a minus B iota. अब अगर मैं इस x of t की बात करूं तो इसमें रियल पार्ट क्या है? रियल पार्ट है आपका a, a जो है वो है आपका रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट है आपका b। तो हमें क्या चाहिए, रियल पार्ट चाहिए या imaginary part? According to this question हमें रियल पार्ट की जरूरत है। तो एक काम करते हैं, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा, two times a is equal to x of t plus x conjugate of t। यानी a जिसे मैं लिख सकता हूं real part of x of t ये किसके बराबर है? ये है x of t plus x conjugate of t whole divided by two के बराबर। अब जरा इसको यहाँ पुट कर देते हैं तो y t is equal to x of t plus x conjugate of t divided by two, ये हमारा y t आ रहा है। अब बताओ अगर मैं t की वैल्यू ज़ीरो रखता हूं तो क्या होगा? y zero equal to x zero plus x conjugate of zero whole divided by two. One रख लो, टू रख लो, थ्री रख लो, कुछ भी करो, ये तो जो है दोनों केस में कंजुगेट बोलो या x बोलो, प्रेजेंट वैल्यू पे ही डिपेंड कर रहा है। तो यहां से क्या कहोगे, y t is equal to real of x of t will be a static system. यह आपका एक स्टैटिक सिस्टम आएगा। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है y of t is equal to even part of x of t। आपको एक सिग्नल x of t दिया है, उसका इवन पार्ट निकालना है और उसके बाद आपको क्लासीफाई करना है कि वो आपका रियल होगा या स्टैटिक होगा या डायनामिक होगा। एक मिनट का समय है आपके पास, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अपने जवाब को। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि किसी भी सिग्नल को हम उसके इवन पार्ट और ऑड पार्ट के सम के बराबर लिख सकते हैं, चाहे वो सिग्नल खुद आपका इवन ऑड हो ना हो, उसको हम ब्रेक कर सकते हैं उसके इवन पार्ट और ऑड पार्ट में। यानी x of t can be written as summation of x even of t plus x odd of t। कैसे किया था, तो x of t लिख दिया, मान लो t की जगह माइनस टी रख देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, is equal to x even of minus t plus x odd of minus t। अब क्योंकि ये इवन सिग्नल है तो हम जानते हैं x even of minus t x even of t के बराबर ही होगा, और क्योंकि ये ऑड सिग्नल है तो x odd of minus t is equal to minus times x odd of t हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा x of minus t की वैल्यू आ गई। अब हमें इवन सिग्नल की ज़रूरत है तो इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं। तो x even of t, x even of t, two times x even of t is equal to x of t plus x of minus t लिखा जा सकता है।
यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, ये जो yt है, y of t, इसे मैं लिख सकता हूँ x of t plus x of minus t divided by two. Even part को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। अब मान लो मैं t की वैल्यू टू पे चेक करना चाहता हूँ, तो y t is equal to क्या हो जाएगा, x two plus x of minus two divided by two. यानी ये जो y है वो एक बार तो x के प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, मगर साथ में ही वो x के ही पास्ट वैल्यू पे भी डिपेंड कर रहा है। तो यह सिस्टम आपका स्टैटिक नहीं होगा, this will be a dynamic system. चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल के लिए आपके पास 30 सेकंड का टाइम है। Y of t is equal to x of t cube. जल्दी से ट्राई कीजिए, सॉल्व कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपके हिसाब से यह सिग्नल स्टैटिक होगा या डायनामिक, यह सिस्टम स्टैटिक होगा या डायनामिक। चलो मैं सॉल्व करता हूं। अगर मान लो मैं t की जगह जीरो रखूं तो y zero equal to x zero, present value static दिख रहा है। अगर t की जगह वन रखूं तो भी y one equal to x one, यहाँ भी आपका स्टैटिक ही दिख रहा है। मगर y की जगह टू रख दूं तो y two is equal to x of eight, two cube, यानी यहाँ तो फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, तो यहाँ से आप कहेंगे कि यह Dynamic System है। तो अब हमारे माइंड में एक सवाल उठता है, सर कितनी वैल्यूज के लिए चेक करें, एक वैल्यू दो वैल्यू, कितनी वैल्यूज के लिए चेक करें? तो अब ये आपको प्रैक्टिस से पता करना पड़ेगा। जैसे ही मैं देख रहा हूं सिग्नल t और t क्यूब, तो मुझे पक्के से पता है t क्यूब है जो वो उससे t से बढ़ेगा ही, आगे जाएगा ही जाएगा। भले ही वो वन पे नहीं गया मगर वो टू पे जाएगा। अगर टू पे नहीं जाता तो मैं थ्री पे चेक करता, अगर पॉजिटिव में सही होता तो फिर मैं निगेटिव की भी कुछ वैल्यू पे चेक कर लेता। तो वो आपको इंट्यूशन से डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कितने वैल्यू पे चेक करना है। जनरली दो से तीन वैल्यूज में आपका एग्जाम्पल, आपका आंसर आ जाता है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपको डिफ्रेंशिएट कर दिया, y of t is equal to d by d t of x of t। अब आपको एक मिनट दिया है मैंने, पिछले बार हमने इंटीग्रेट किया था, इस बार हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। तो बताइए जरा यह जो सिस्टम है वह आपका स्टैटिक होगा या डायनेमिक होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए अपने जवाब को।
चलिए मैं सॉल्व करता हूं। तो यहाँ जो हम ऑपरेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो आपका डिफ्रेंसिएशन है। जैसे इंटीग्रेशन का मतलब होता था एरिया अंडर अ कर्व, वैसे ही डिफ्रेंसिएशन का भी एक फिजिकल मीनिंग होता है। डिफ्रेंसिएशन का मीनिंग ये होता है कि अगर मान लो आपको कोई भी कर्व दिया है और किसी एक पॉइंट पे आपको डिफ्रेंशिएट करना है, मतलब बेसिकली आप इस पॉइंट पे जो टेंजेंट है उसके स्लोप की बात कर रहे हो। उस पॉइंट पे क्या स्लोप होगा एक लाइन का, वो आप बताने की कोशिश कर रहे हो। यानी बेसिकली डिफ्रेंसिएशन कर रहे हो, यानी आप एक लाइन के स्लोप की बात कर रहे हो। तो अगर मैं कोई सा भी एक लाइन ले लूं, कोई सा भी एक लाइन ले लूं, चाहे वो आपका एक्यूट एंगल बनाए, चाहे ऑब्ट्यूस एंगल बनाए या कोई सा भी एंगल बनाए, उसके स्लोप को फाइंड करने के लिए मेरे को कम से कम दो पॉइंट्स की तो जरूरत पड़ेगी ही ना पड़ेगी। तभी तो हम आपका टू पॉइंट थ्योरम यूज करके, फॉर एग्जांपल अगर ये मान लो वन कमा टू है, ये थ्री कमा फोर है, तो y two minus y one, four minus two divided by x two minus x one, three minus one slope निकालेंगे। यानी दो पॉइंट्स की तो हमें जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। अब मान लो मैं करेंट टाइम मान लेता हूं, ये है t, t equal to three मैंने करेंट टाइम मान लिया। तो जैसे ही मैं current time t equal to three मान रहा हूं, इसके स्लोप को निकालने के लिए मुझे एक प्रीवियस टाइम की जरूरत पड़ गई। या इस एग्जाम्पल में अगर मैं यहाँ पे मान लेता करेंट टाइम, तो स्लोप निकालने के लिए मुझे एक प्री-, अ, फ्यूचर टाइम की जरूरत पड़ गई। यानी कि सिर्फ करेंट टाइम यूज करके मैं यह नहीं बता सकता हूं कि जो स्लोप है वो क्या होगा, यानी मैं डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता। तो हम क्या कहेंगे, that the given system is a dynamic system, क्योंकि यह प्रेजेंट के साथ कम से कम पास्ट या प्रेजेंट के साथ फ्यूचर वैल्यू की जरूरत है हमें स्लोप निकालने के लिए। तो यह था आपका डिफरेंशिएशन ऑपरेटर। अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल के लिए आपके पास 30 सेकंड का टाइम है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपके हिसाब से यह Dynamic System है या स्टैटिक सिस्टम है।
चलिए मैं सॉल्व करता हूं। अगर हम मान लो t की वैल्यू यहाँ फोर रख देते हैं, क्योंकि फोर का स्क्वायर रूट मुझे मालूम है, तो y four is equal to x of root t, that is x of two. अब रूट टी की जगह प्लस टू लिखो या माइनस टू लिखो, कुछ भी करो, ये तो प्रेजेंट वैल्यू तो है ही नहीं, आपकी पास्ट वैल्यू ही आ रही है। यानी आप क्या कहोगे, the given system is a dynamic system. चलो अगले सवाल पे चलते हैं। इस बार एक मिनट का समय है। इंटीग्रेशन का मैंने कुछ लिमिट चेंज कर दिया है, आपको इंटीग्रेशन ही है मगर बताना है y of t mine t minus four से t प्लस फोर है। पिछली बार माइनस इन्फिनिटी से t तक था, x टाउ डी टाउ। आपको बताना है कि यह सिस्टम स्टैटिक है या डायनेमिक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए अपने जवाब को। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। यहां पे आपको बोला गया है कि कोई एक function of x of t tau और उसको मैं t माइनस फोर से t प्लस फोर में इंटीग्रेट कर रहा हूं। तो मान लो ये मेरा कुछ कर्व बना और t की वैल्यू मैंने ले लिया है t इक्वल टू थ्री मान लो। तो मैं कहां से कहां तक इंटीग्रेट कर रहा हूं, t minus four, three minus four minus one से लेके थ्री प्लस फोर सेवन, यानी हमारा जो आंसर आएगा वो थ्री से सेवन के बीच में जो एरिया है उसके बराबर होगी। तो क्या हम सिर्फ x के करंट वैल्यू पे देखकर इसका रिजल्ट बता सकते हैं? जी नहीं, हमें पास्ट और फ्यूचर दोनों की जरूरत है। तो यहां से हम क्या कहेंगे, this system will be a dynamic system. तो इस तरीके से आपको स्टैटिक और Dynamic System को आप पता करना है। एक आखिरी सवाल कर लेते हैं, y of t is equal to imaginary part of x of t। एक मिनट का समय है आपके पास, जल्दी से कमेंट करके कमेंट बताओ कि आपके हिसाब से यह स्टैटिक सिस्टम है या Dynamic System है। Y of t is equal to imaginary part of x of t।
चलिए मैं सॉल्व करता हूं। तो जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि अगर कुछ भी इस टाइप का आए तो हम सबसे पहले इमेजिनरी पार्ट को लिख लेते हैं। एक्स ऑफ टी के इमेजिनरी पार्ट को क्या लिख सकते हैं, तो एक्स ऑफ टी को अगर मैं कोई एक complex number a plus b iota मानता हूं तो एक्स कंजुगेट ऑफ टी आपका क्या हो जाएगा, ए माइनस बी आयोटा के बराबर। इस बार हमें इमेजिनरी पार्ट से मतलब है, तो इस बार मैं यहां से इसे घटा दूंगा, तो x of t minus of x conjugate of t किसके बराबर होगा, ए और ए कैंसिल हो जाएगा, two times b of iota. तो आयोटा तो आपका बता रहा है कि वो इमेजिनरी पार्ट है, बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो कि इमेजिनरी वैल्यू है वो होगी आपकी x of t minus x conjugate of t divided by two, और यही है आपकी वाई ऑफ टी। अब बताओ टी की कुछ भी वैल्यू रखो, इस माइनस से तो हमें अंतर नहीं पड़ रहा। अगर ये माइनस अंदर चला जाता, यानी अगर ये एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग ना होके टाइम शिफ्टिंग होता तो हमारा आंसर अलग हो जाता, मगर क्योंकि यह माइनस बाहर है तो हमें t की कुछ भी वैल्यू रखो, वो y of t जो है वो प्रेजेंट वैल्यू पे ही डिपेंड करेगा इनपुट के, तो इसीलिए हम कहेंगे this will be a static system not a dynamic system. तो इस तरीके से आपको पता लगाना है कि गिवन सिस्टम आपका स्टैटिक है या डायनामिक है। अब अगले लेक्चर में हम कैजुअल और नॉन कैजुअल सिस्टम को क्लासिफाई करना सीखेंगे, कि देखेंगे कि किस तरीके से हम बता सकते हैं कि गिवन सिस्टम आपका कैजुअल है या नॉन कैजुअल है। तो काफ़ी आसानी से उसे भी हम सॉल्व करेंगे, बस यही प्रेजेंट, फ्यूचर और पास्ट वैल्यू का कॉन्सेप्ट यूज़ करते हुए। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, समझ में आया तो लाइक जरूर कीजिए। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड डे।